तो सोचिए, आपको 35 परसेंट अगर एस सी एस टी हैं तो आपको सब्सिडी मिलेगी, अगर आप महिला हैं तो 25 परसेंट सब्सिडी मिलेगी। तो देर मत कीजिए, अपने नज़दीकी ब्रांच में जाइए, ब्रांच मैनेजर से बात कीजिए। मेरे साथ खास मेहमान है S C S T S B I जो कर्मचारी संघ है उसके जनरल सेक्रेटरी हैं और भारत सरकार की एक योजना आई है एस सी एस टी को बिना मॉर्गेज, बिना गारंटी के एक करोड़ तक का लोन मिलने जा रहा है और महिलाओं को के लिए भी ये प्रावधान है। जय भगवान बौद्ध साहब जो हैं वो एस बी आई के कर्मचारी है, S C S T welfare association भी चलाते हैं, उसके जनरल सेक्रेटरी भी हैं। लेकिन सोचिए, सबसे खास योजना है ये, भारत सरकार ने योजना लॉन्च किया है कि बैंक से एस सी एस टी को एक करोड़ तक का लोन मिल सकता है बिना गारंटी के। बस शर्त इतनी है कि आप एक प्रोजेक्ट लाइए कि आप क्या बिजनेस करना चाहते हैं, और महिलाओं के लिए भी ये सुविधा है। विस्तार से बताइए सर, क्या योजना है भारत सरकार की?
भारत सरकार की योजना है जो हमारे देश में जो नए एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको मदद देने के लिए, नए एंटरप्रेन्योर्स पैदा करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्कीमें बनाई हैं। पहली स्कीम मुद्रा लोन की है जिसमें 10 लाख तक की है। जो छोटे व्यापारी हैं वो मुद्रा स्कीम में अपना रजिस्ट्रेशन करके और अपना प्रोजेक्ट देके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की किसी भी शाखा से अपना लोन प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ दूसरी है जो मध्यम दर्जे के जो व्यापारी हैं वो एक करोड़ तक का लोन उस योजना के तहत ले सकते हैं, जिसमें प्रधानमंत्री स्वरोजगार प्रोग्राम जो है उसमें पीएमजेईवाई, उसमें एक करोड़ तक के लोन हैं और उसमें एस सी एस टी और भारत की किसी भी समाज की महिला उस लोन को ले सकती हैं। तो ये सभी देश में नए एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए है। और भारतीय स्टेट बैंक की जो दिल्ली सर्कल की शाखाएं हैं वो ऑलमोस्ट 1800 ब्रांचेज हैं और पूरे देश में साढ़े बाईस हज़ार ब्रांचेज हैं। सभी ब्रांचेज में ये आ, हमारी जो मैनेजमेंट है वही चाहती है कि मैक्सिमम लोग उससे लाभान्वित हों। और इस
तो कोई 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 गारंटी मनी भी देनी पर सिक्योरिटी भी है?
एक करोड़ तक, एक करोड़ तक shambhu जी मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, किसी भी तरह का कोई कोलेटरल उसमें नहीं लिया जाएगा। जो प्रोजेक्ट है उसी को आ, उस पर लियन करके और आ, उसी को जो है ना मॉर्गेज करके उसी को गारंटी माना जाएगा।
तो कोई जो भी लोन लेना चाहते हैं इसमें वो अपने नज़दीक के शाखा में जाके संपर्क करें, किन से? ब्रांच मैनेजर से?
हाँ, नज़दीक की शाखा में ब्रांच मैनेजर से संपर्क करें। और इसी के साथ मैं ये कहना चाहता हूँ, जो भी साथी S C S T employees हैं या अधिकारी हैं या ओबीसी के अधिकारी एम्प्लॉइज हैं, उन सभी से भी मेरा निवेदन है कि वो इस काम में अपना पूरा सहयोग करें और समाज को सपोर्ट करें और साथ साथ बैंक को भी जो है, जो बैंक के टारगेट्स हैं उनको अचीव करने में बैंक का सहयोग करें। और भारत सरकार तो केवल स्कीमें ही बना सकती है, लेकिन इम्प्लीमेंट तो हम सब लोगों को ही करनी है।
क्या लग रहा है अभी कब से लागू होने की उम्मीद है इसको?
सर, स्कीम पिछले चार साल पाँच साल से चल रही है। ये तो थोड़ा सा जनता में एक अवेयरनेस की बात है और जो कर्मचारी अधिकारी हैं उनको भी स्कीम से अवेयर कराने वाली बात है, उनको अवगत कराने वाली बात है, ताकि ज़्यादा लोगों को इस स्कीम का फ़ायदा हो सके।
अभी तक कितने लोग इसके लाभार्थी हुए होंगे, क्या उम्मीद है?
हमें जो टारगेट दिए गए थे इस साल के, और जो आप मानते हैं कि आधा साल आधा वित्त वर्ष जा चुका है, तो अभी तक टारगेट तीस परसेंट की हम बात कह सकते हैं कि तीस बत्तीस परसेंट हम अचीव कर पाए हैं, जबकि वो जितने भी टारगेट दिए गए थे वो हंड्रेड परसेंट होने चाहिए थे।
तो क्या लग रहा है कि अब पहले की संख्या में एस सी एस टी के लोग बैंकों तक ज़्यादा पहुंचने लगे हैं?
हाँ, वित्तीय समावेशन जो योजना है भारत सरकार की या हमारे बैंक की, भारतीय स्टेट बैंक की, उसमें जो ज़्यादा शाखाएं हैं आम आदमी तक पहुंचने का एक विचार है और वित्तीय समावेशन जो जब तक आखिरी आदमी तक नहीं पहुंचेगा उसका फ़ायदा, तब तक हम बैंकिंग जो प्रणाली है उसको ये नहीं मान सकते कि भाई बाबा साहब का सपना पूरा हो रहा है।
क्या लग रहा है कि इसमें जो जो बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उनके लिए बेहतर मौका है कि वो जाके लोन ले सकते हैं और बिजनेस शुरू कर सकते हैं, और वो सीधे ब्रांच मैनेजर से संपर्क करें या किस तरह की तैयारी के साथ जाएं?
देखिए shambhu जी, वो अपने केवाईसी जिसमें पैन कार्ड, आधार और जो उनकी योजना है, जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट और आगामी तीन साल की प्रोविजनल प्रोजेक्ट रिपोर्ट लेके वो जाएं और अपना जो प्रोजेक्ट है उससे अवगत कराएं और अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद जो डॉक्यूमेंट है उनको वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद सारे वेरिफिकेशंस के बाद योजना पे काम किया जाएगा।
तो ये थे S C S T S B I जो एसोसिएशन है, वेलफेयर एसोसिएशन है, उसके जनरल सेक्रेटरी जय भगवान बौद्ध साहब। अगर आप भी एस सी एस टी समाज से हैं तो अपने नियरेस्ट नज़दीक के एस बी आई ब्रांच में संपर्क कीजिए और एक करोड़ तक का आप बिजनेस लोन ले सकते हैं, जो लगभग दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर मिल रहा है।
हाँ, इसमें दस प्रतिशत वार्षिक की दर से ब्याज दर रहेगी। और एक इसमें खास बात है, जो लोग अनुसूचित जाति जनजाति के लाभार्थी रहेंगे उनको भारत सरकार की तरफ से पैंतीस परसेंट सब्सिडी की व्यवस्था रखी गई है। और जो लोग जैसे है महिलाएं हैं वो किसी भी समाज की हैं तो उनके लिए पच्चीस परसेंट तक की सब्सिडी की व्यवस्था रखी गई है, जो एक बहुत बड़ी मतलब लोन की जो राशि है उसका बहुत बड़ा हिस्सा है।
तो सोचिए, आपको पैंतीस परसेंट अगर एस सी एस टी हैं तो आपको सब्सिडी मिलेगी, अगर आप महिला हैं तो पच्चीस परसेंट सब्सिडी मिलेगी। तो देर मत कीजिए, अपने नज़दीकी ब्रांच में जाइए, ब्रांच मैनेजर से बात कीजिए, के वाई सी अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड तैयार रखिए और बहुजनों को बिजनेस में आना पड़ेगा, बैंक से उनकी नज़दीकी बढ़ानी पड़ेगी, बैंक आना जाना करना पड़ेगा।
जाइए, संपर्क कीजिए, बात कीजिए और भारत सरकार की शानदार योजना का लाभ उठाइए। National Dastak की लगातार कोशिश होती है कि जो शोषित वंचित समाज के लोग हैं वो कैसे आर्थिक रूप से तरक्की करें। इसी कड़ी में हम तमाम ऐसे जानकार जो आर्थिक मामलों के जानकार हैं, जो बैंक के बड़े अधिकारी हैं, उनसे आपको रूबरू कराते हैं। तो इस ऐसे दौर में जब सरकारी नौकरियां खत्म हो रही है, आपको बिजनेस की तरफ बढ़ना पड़ेगा और एक बड़ा मौका है कि एक करोड़ तक का लोन आप दस परसेंट के हिसाब से ले सकते हैं। कोई गारंटी मनी भी नहीं है, कोई गारंटी एश्योर्ड एश्योर्ड की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास आस अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं, कोई प्रोजेक्ट है आपके दिमाग में, तो आसपास के किसी भी एसबीआई ब्रांच में जाकर आप संपर्क कर सकते हैं। शुक्रिया, जय भगवान बहुत साहब आपसे बातचीत करने के लिए।
Thank you sir, thank you, thank you Shambhu ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Cameraman कैमरामैन ASHISH के साथ shambhu kumar singh, National Dastak, दिल्ली।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।